So guys, आज हम बात करने वाले हैं Infinix Upcoming Smartphone के बारे में जिसका की नाम है Infinix Smartphone Plus Google Play Console Listing की वज़र से Infinix Smartphone Plus की कुछ स्पेसिफिकेशन्स डिवाइस लिस्टिंग यहाँ पे सामने आई है तो चलिए, देखते हैं कि क्या कुछ नए दिखने को मिलेगा हमें Infinix Smartphone Plus में लेकिन नाम के अलावा कुछ और जानकारी, launch date वगेरा सामने नहीं आ पाई थी लेकिन, रिसेंटली Infinix का एक नया model number जो कि X680D गूगल प्ले कंसोल पे लिस्ट हुआ है उसी के साथ पदा चली है कुछ यहाँ पे स्पेसिफिकेशन्स सबसे पहले बात है अगर यहाँ पे Infinix Smartphone Plus के डिजाइन की तो Infinix अपने वैसे भी सभी स्मार्टफोन में काफी अच्छा डिजाइन यूज करता है तो डिजाइन से तो मुझे कोई शिकायत नहीं है ऐसा ही कुछ अच्छा सा डिजाइन हमें Infinix Smartphone Plus में भी देखने को मिलेगा जिससे साथ से यहाँ पे images वगरा कुछ reveal हुई है तो पता चल रहा है कि back side में ही rear mounted fingerprint sensor होने वाला है triple camera setup वगरा ऐसा कुछ आपको देखने को मिल सकता है और front side में आपको देखने को मिलेगी water drop notch डिजाइन के साथ एक बड़ी सी display अब बात है यहाँ पे अगर front side की तो जो यह बड़ी display है इसमें आपको 6.5 या फिर 6.6 इंच का display देखने को मिल सकता है FD Plus Resolution के साथ आपको देखने को मिलेगा Camera setup जैसे के मैंने आपको बताया है हो सकता है triple camera setup आपको इस phone में देखने को मिल जाए with triple LED flash Next point पे आता है processor Infinix Smart 4 Plus में हमें कौन सा processor देखने को मिलेगा I think सबसे जादा curious यहीं यहाँ पे बात होने वाली है क्योंकि recently हमने जितने भी phone देखे उन सभी में Helio P22 का chipset हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है और अब seriously time आ गया है कि अपने next device में Infinix कोई और अच्छा और एक upgrade processor ले की आए क्योंकि gaming वगरा भी सबका यहाँ पे option होता है gaming के लिए भी लोग budget smartphone खरीते हैं तो hopefully finger crossed कि आपको Infinix Smart 4 Plus में कोई एक अच्छा सा processor यहाँ पे देखने को मिलेगा OctaCore processor होनी की बात यहाँ पे की जा रही है बट बेटर हो कि Helio P22 इसमें ना देखने को मिले next आपे बात करें तो RAM वेरियंट को सामने आये हैं 3GB RAM, 4GB RAM के साथ हो सकता है 32GB storage, 64GB storage आपको देखने को मिल सकती है जैसे की Infinix के सभी phone में होता है Extra memory card का slot भी देखने को मिलेगा ही अभी तरह Google Play Console लिस्टिंग से सर्फ इतनी ही बातें यहाँ पे सामने आई है थोड़ा wait करना पड़ेगा अब जब देरे-देरे specification leak हो ही रही है तो जल्दी मुझे लगता है कि इस phone का launch भी हमें देखने को मिलेगा बात है अगर price point की तो जिससे आप से specifications है Infinix वैसे भी budget smartphone लेके आती है तो मुझे लग रहे है कि Infinix Smartphone Plus में भी आपको under 10,000 price point ही देखने को मिलेगा और जल्से कि आपको पता ही है Infinix ने latest जो phone launch किये है यहाँ पर Infinix Hot 9 और Infinix Hot 9 Pro काफी कमाल के phone है यार मुझे तो design वगरा phone वगरा काफी अच्छे लग रहे है बात है अगर Infinix Hot 9 की sale की तो sale आने वाली है आट जून को 8,499 रुपे price point है flip card पे आपको देखने को मिल जाएगी तो guys अभी तक तो Infinix Smart 4 Plus के बारे में यही कुछ जानकारी सामने आई है आप मुझे बताई कि आप Infinix Smart 4 Plus से क्या का expectation यहाँ पे कर रहे हैं वेट मत करें जल्दी से मुझे नीचे comment करके बताईए साथ ही साथ आपको हमारे यहाँ पे लेटेस्स दो वीडियोस देख रहे होंगे जल्दी से उने चेक करना भी मत भूलीगा बीच में दिख रहा है सब्सक्राइब बटन क्लिक करके सब्सक्राइब करें तो मैं हूँ मौनिका हम मिलेंगे इस तरी किसी नेक्स वीडियो में तिल देंस वी बबाई एंड थैंक्स फर वाच्चिंग